भारत माता की भारत माता की मद्ध प्रदेश के गवणर श्री मंगुभाई पतेल, मुख्य मंत्री भाईश्टिवराज जी, केंद्रिय मंत्री मन्डल के मेरे सहयोगी गण, पंचाई दिराज मंत्रावे का नेत्रूत्व कर रहे हैं भाईगिर राज जी, विधायगण, साउसदगण, अन्यत सभी महारुफाव और बड़ी संख्या में यहां पदारे मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, जीवा की इस एतियासिक धर्ती से मैं माविंद्य वासिनी को प्रणाम करता हूँ, यह धर्ती शुर्वीरों की है, देश के लिए मर मिटने वालों की है, मैं अन गिनत बार रिवा आया हूँ, आपके बीच आया हूँ, और हमेशा मुझे आपका भरपूर, प्यार और स्नेल मिलता रहा है, आज भी इतनी बड़ी संख्या में आप सभी लोग हमें आशिरवाद देने आये हैं, मैं आप सभी का रदय से आभार व्यक्त करता हूँ, आप सभी को देश की ढ़ाई लाग से अधिक पंचायतों को राष्ट्रिय पंचायती राज दिवस की बहुत बहुत सुब कामरा हैं, आज आपके साथ ही तीस लाग से जादा पंचायत प्रतिनी दिवी हमारे साथ वर्चुली जुड़े हुए हैं, ये निश्चित रुप से भारत के लोग तंत्र की बहुत ही ससक्त तश्वीर है, हम सभी जनता के प्रतिनीदी है, हम सभी इस देश के लिए, इस लोग तंत्र के लिए समर्पीत है, काम के दाइरे बले ही अलग-अलग हो, लेकिन लक्ष एक ही है, जन सेवा से राश्ट्र सेवा, मुझे खुशी है कि गाउं गरिब का जीवन आसान बनाने के लिए, जो भी योजनाई केंद्र सरकार ने बनाई है, उन्हें हमारी पंचयते, पूरी निष्ठा से जमीन पर उतार रही है, भाई और भेनों, आज यहाँ ई-ग्राम स्वराज और ई-ग्राम पोर्टल को मिला कर, जो नई व्यवस्ता लॉंच की गई है, उससे आपका काम और आसान होने वाला है, पी-ए-म स्वामित्व योजना के तहद भी, देश के 35 लाग ग्रामीर परिवारों को प्रोपर्टी काण दिये गए हैं, आज मद्द प्रदेश के विकास से जुड़ी 17,000 करोड रुपिय से अधिकी परियोजनाओं का सिलान्यास और लोकारपन भी हुआ है, इसमें रेलिवे के प्रोजेक्ट्स हैं, गरीबों को पक्के घर के प्रोजेक्ट्स हैं, पानी से जुड़ी परियोजनाओं हैं, गाउं गरीब का जीवन आसान बनाने वाले, रोजगार का निर्मान करने वाले, इन प्रोजेक्ट्स के लिए भी मैं आप सभी को बहुत बहुत बधाई देता हूँ, साथियों, आज़ादी के इस अमरित काल में, हम सभी देशवासियों ने विख्षीद भारत का सपना देखा है, और उसे पूरा करने के लिए दिन रात महनत कर रहे हैं, भारत को विख्षीद बनाने के लिए, भारत के गाउं की सामाजिक ववस्ता को विख्षिद करना जरूरी है, भारत को विख्षिद बनाने के लिए, भारत के गाउं की आर्थिक ववस्ता को विख्षिद करना जरूरी है, भारत को विक्सित बनाके लेके लिए भारत के गाउं की पंचायत व्यवस्ता पंचायती व्यवस्ता को भी विक्सित करना जरूरी है इसी सोच के साथ हमारी सरकार देश की पंचायती राज व्यवस्ता को मजबूत करने के लिए लगातार काम कर रही है पहले की सरकारों ने कैसे पंचायतों से भेदभाव किया और उनसे उल्टा कैसे हम उन्हें ससक्त कर रहे हैं पंचायतों में सुभीधा बढ़ा रहे हैं ये आज गाउवाले भी देख रहे हैं देश के लोग भी देख रहे हैं 2014 के पहले पंचायतों के लिए बित्त आयोक का अनुदान 17,000 करोड रुपे से भी कम था आकड़ा याद रखोगे आप आकड़ा याद रखोगे कुछ आप बताओगे तो मुझे पता चलेगा याद रखोगे 14 के पहले 17,000 करोड चे कम क्या इतनी कमरासी से इतना बड़ा देश इतनी सारी पंचायते कैसे अपना काम कर पाती 2014 में हमारी सरकार आने के बाद पंचायतों को मिलने वाला ये अनुदान सत्तर हजार से बढ़ा कर दो लाख करोड रुपिय से जादा हो गया है आप बताएंगे मैंने कितना बताया पहले कितना था अब कितना हुआ अब आप अंदाज लगा सकते हैं काम कैसे करते हैं मैं आपको दो और उदान देता हूँ 2014 से पहले के 10 वरसों में मैं उन 10 साल की बात करता हूँ केंद्र सरकार की मदद से 6000 के आसपास ही पंचायत भवन बनवाए गए थे पूरे देश में करीब करीब 6000 पंचायत गर बने थे हमारी सरकार ने आट साल के अंदर अंदर तीस हजार से जादा नए पंचायतो भवान का निर्मान करवा चुकी है अब यह आंकड़ा भी बताएगा कि हम गाउं के लिए कितने समर्पीत है पहले की सरकार ने ग्राम पंचायतों तक ऑप्टिकल फाइबर पहुंचाने की योजना भी शुरू की थी लेकिन उस योजना के तहत देश की सत्तर से भी कम स्वाबी नहीं सत्तर से भी कम ग्राम पंचायतों को ऑप्टिकल फाइबर से जोड़ा गया था वो भी शहर के भार जो नद्दिक में पंचायत पढ़ती थी वहाँ पर गए थे यह हमारी सरकार है जो देश की दो लाग से ज्यादा पंचायतों तक ऑप्टिकल फाइबर को ले गई है फर्क साफ है दोस्तों आजाती के बाद की सरकारों ने कैसे भारत की पंचायती राज ववस्ता को द्वस्त किया मैं इसके विस्तार में नहीं जाना चाहता जो व्यवस्ता आजादी के भी सेक्डों वर्स हजारों वर्सों पहले से थी उसी पंचायती राज ववस्ता पर आजाती के बाद भरोसा ही नहीं किया गया कुछ जबापू कहते थे भारत की आत्मा गावों में बस्ती है लेकिन कॉंग्रेस ने गांधी के विचारों को भी अनसुना कर दिया नम्बे के दसक में पंचायती राज के नाम पर खाना पूरती जरूर की गई लेकिन फिर भी पंचायतों की तरब वो ध्यान नहीं दिया गया जिसकी जरूरत थी चाथियों 2014 के बाद से देश ने अपनी पंचायतों के ससक्तिकर्ण का बीड़ा उठाया है और आज इसके परणाम नजर आ रहे है आज भारत की पंचायते गाओं के विकास की प्रानवायू बनकर उभर रही है ग्राम पंचायते गाओं की आवशक्ता के अनुसार गाओं का विकास करे इसके लिए ग्राम पंचायत विकास योधना बना कर काम किया जा रहा है साथ क्यों हम पंचायतों की मदद से गाओं और शहरों के बीच की लिखाई को भी लगातार कम कर रहे हैं डिजिटल क्रांती के इस दौर में अब पंचायतों को भी स्मार्ट बनाया जा रहा है आज पंचायस तर पर योजनाय बनाने से लेकर उन्हें लागू करने तक मैं टेक्नोलोजी का भरपूर इस्तमाल हो रहा है जैसे आप लोग अमरुद सरवरोवर पर इतना काम कर रहे हैं इन अमरुद सरवरोवर के लिए जगह चुनने में काम पूरा करने में हर स्तर पर टेक्नोलोजी का खूब इस्तमाल हुआ है आज यहाँ इग्राम स्वराच जैम इंट्रिगेटेड पोर्टल का सुभारम भी किया गया है इससे पंचायतों के माध्धम से होने वाली खरीद की प्रक्रिया सरल और पारदर्शी बनेगी इससे अब पंचायतों को कम किमत में सामान मिलेगा और स्थानिय छोटे उद्योगों को भी अपना सामान बेचने का एक ससक्त माध्धम मिल जाएगा दिद्व्यांगों के लिए ट्राइसिकल हो या बच्चों की पढ़ाई से जुड़ी चीजे पंचायतों के सब सामान इस पॉर्टल पर आसानी से मिलेगा भाई और भेनों आदुनिक टेकनोलोजी का एक और लाब हम पी एम स्वामित्व योजना में भी देख रहे हैं हमारे यहां गाउं के घरों के प्रापर्टी के कागजों को लेकर बहुत उल्जने रही हैं इसके चलते भली भाती के बाद विबाद होते हैं अवेज कब्जों की आशंका होती हैं पी एम स्वामित्व योजना से अब ये सारी स्थितियां बदल रही हैं आज गाउं गाउं में ड्रोन टेकनलोजी से सर्वे हो रहा हैं मैप बन रहे हैं इसके आधार पर बिना किसी भेदभाव के कानूनी दस्तावेज लोगों के हाथ में सौंपे जा रहे हैं अभी तक देश भर में 75,000 गाउं में प्रोपर्टी कार देने का कारिय पूरा हो चुका है और मुझे खुसी है कि मद्ध्र प्रजेश की सरकार इसमें बहुत बहतरीन काम कर रही है साथियों मैं कई बार सोचता हूँ कि छिंदवाडा के जिन लोगों पर आपने लंबे समय तक भरोसा किया वो आपके विकास को लेकर इस खेत्र के विकास को लेकर इतना उदासिन क्यों रहे इसका जबाब कुछ राजनितिक दलों की सोच में है आजहादी के बाद जिस दल ने सबसे ज़्यादा समय तक सरकार चलाई उसने ही हमारे गाउं का भरोसा तोड़ दिया गाउं में रहने वाले लोग गाउं के स्कूल गाउं की सडके गाउं की बिजली गाउं में भंडारण के स्थान गाउं की अर्थ व्यवस्ता कॉंग्रेज सासन के दोरान सबको सरकारी प्राफिकताओं में सबसे नीचले पाइदान पर रखा गया भाई और बहनों देश की आधी से जादा आबादी जिन गाउं में रहती है उन गाउं के साथ इस तरह सोतेला वहवार करके देश आगे नहीं बढ़ सकता इसलिए 2014 के बाद जब आपने हमें सेवा का आउसर दिया तो हम गाउं की अर्थिववस्ता को गाउं में सुविधाओं को गाउं के लोगों के हीतों को सर्वोच्च प्रात्फिक्ता में ले आए हैं उजबला योजना के तहट जो दस करोर गैस कनेक्शन मिले वो गाउं के लोगों को ही तो मिले हैं हमारी सरकार में गरीबों के जो देश भर में पौने चार करोर से भी अधिक गर बने हैं उसमें से तीन करोड चे अधिक गर गाउं में ही तो बने हैं और इसमें भी बड़ी बात ये है कि इन जादातर घरों में माली का नाहक हमारी बेहनों, बेटियों, माताओं का भी है हमारे हाँ एक ऐसी ट्रेडिशन चली, गर हो तो पुरुष के नाम पर, दुकान हो पुरुष के नाम पर, गाड़ी हो पुरुष के नाम पर, खेत हो पुरुष के नाम पर, महिलाओं के नाम पर कुछ होता ही नहीं था हमने ये रिवाज बदला है और माली का नाहक हमारी माताएं बहने बेटियां बड़े साथियों भाजपा की सरकार ने बेश की करोडों महिलाओं को घर की मालकिन बनाया है और आप जानते हैं आज के समय में पी एम आवाज का हर गर लाख रुपिये से भी जादा कीमत का होता है यानि भाजपाने देश में करोडों करोडों दीदी को लखपती दीदी बनाया है मैं इस समी लखपती दीदियों को प्रणाम करता हूँ अब आशिरवाद दीजिये कि देश में और कोटी कोटी दीदी भी लखपती बने इसके लिए हम काम करते रहें आज भी यहाँ चार लाख लोगों का उनके अपने पक्के घर में गिरव प्रवेश हुआ है इसमें भी बहुत बड़ी संख्या में लखपती दीदी बन गई है मैं सभी को बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथ क्यों पी एम सवभागी योजना के तहट जिन धाई करोड घरों में बिजली पहुँची उनमें से जादातर गाउं के ही गर है गाउं के रहने वाले मेरे बाई बेन है गाउं के लोगों के लिए हमारी सरकार ने हर गर जल योजना भी शुरू की है सिर्फ तिन चार सान में इस योजना की वज़े से देश के नव करोड से अधीक ग्रामिल परिवारों को घर में नल से जल मिलने लगा है यहां MP में भी गाउं में रहने वाले सिर्फ तेरा लाग परिवारों तक नल से जल पहुंचता था पहले की बात करता हूँ आज MP के गाउं में करीब करीब 60 लाग गरों तक नल से जल पहुंचने लगा है और आपका एक जिला तो सद प्रतिशत हो गया है साथियों हमारे गाउं के लोगों का पहले देश के बैंकों पर अधिकारी नहीं माना जाता था बुला दिया गया था गाउं के जादा तो लोगों के पास ना बैंक खाते होते थे और ना ही उन्हें बैंकों से सुभीदा मिलती थी बैंक खाता ना होने की वज़ा से सरकार जो पैसा गरिबों के लिए भेटती थी वो भी बीच में ही लूट जाता था हमारी सरकार ने इसे भी पुरी तरफ बदल दिया है हमने जनदन योजना चलाकर गाउं के 40 करोर से जादा लोगों के बैंक खाते खुलवाए हमने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के माद्यम से पोस्ट रपिस का उप्योग करके गाउं तक बैंकों की पहुँच बढ़ाई हमने लाखों बैंक मित्र बनाए बैंक सखियां को प्रसिशित किया आज इसका परभाव देश के हर गाउं में नजर आ रहा है देश के गाउं को जब बैंकों की तांकत मिली है तो खेती किसानी से लेकर व्यापार कारोबार तक सब में गाउं के लोगों की मदद हो रही है साथियों पहले की सरकारों ने भारत के गाउं के साथ एक और बड़ा अन्याय किया था पहले की सरकारे गाउं के लिए पैसे खर्च करने से बचती थी गाउं अपने आप में कोई वोट बैंक तो था ही नहीं इसलिए उन्हें नजर अज किया जाता था गाउं के लोगों को बाढ़ कर कई राजनीतिक दाल अपनी दुकान चला रहे थे भारतिय जनता पार्टी ने गाउं के साथ हो रहे इस अन्याय को भी समाप्त कर दिया है हमारी सरकार ने गाउं के विकांस के लिए भी तीजोरी खोल दी आप देखिए हर गर जल योजना पर साड़े तिन लाग करोड रुपे से ज़्यादा खर्च किया जा रहा है पीएम आवास योजना पर भी लाखों करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं दसकों से अधुरी पड़ी सिंचाई परी योजनाओं को पूरा करने के लिए एक लाग करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं पीएम ग्रामिल सड़क योजना पर भी हजारो करोड रुपे खर्च किये जा रहे हैं पीएम किसान सम्मान निजी के तहद भी सरकार ने करिब करिब डाई लाग करोड रुपे सीधे किसानों के बैंक खातों में बेजे हैं यहां एम पी के लगबग 90 लाग किसानों को भी 85,000 करोड रुपे इस योजना के तहद मिले हैं इस निजी से रीवा के किसानों को भी करिब करिब 500 करोड रुपे मिले हैं हमारी सरकार ने जो MSP बढ़ाई है उससे भी गाउं में हजारो करोड रुपे अतिरिक्त पहुंचे हैं कोरोना के इस काल में पिछले तीन साल से हमारी सरकार गाउं में रहने वाले गरीबों को मुप्त राशन दे रही है गरीब कल्यार की ये सोजना पर भी तीन लाग करोड रुपे से अधिक खर्च किये जा रहे हैं साथियों जब गाउं में विकास के इतने काम होते हैं जब इतना सारा पैसा खर्च होता है तो गाउं में रोजगार के आउसर भी बनते हैं गाउं में रोजगार स्वरोजगार को गती देने के लिए गाउं के लोगों को गाउं में ही काम देने के लिए केंदर सरकार मुद्रा योजना भी चला रही है मुद्रा योजना के तहर लोगों को बीते वर्षों में 24 लाग करोड रुपे की मदद दी गई है इसे गाउं में भी करोडों लोगों ने अपना रोजगार शुरू किया है मुद्रा योजना की बहुत बड़ी लाभारती भी हमारी बेहने हैं, बेटियाएं, माताएं हैं हमारी सरकार की योजना किस तरह गाउं में महिला ससक्तिकन कर रही है गाउं में महिलाओं को आर्ति गुरुप से ससक्त कर रही है उसकी चर्चा आज हर तरफ है बीते नव साल में नव करोड महिलाएं सेल फिल गुरुप में शामिल हुई है यहां मद्दपदेश में भी पचास लाख से जादा महिलाएं स्वयम सहायता समू से जुड़ी है हमारी सरकार में हर स्वयम सहायता समू को बिना बेंगरटी 20 लाख रुपय तक का रण दिया जा रहा है कितने ही लगुद्यों की कमान अम महिलाएं ही सबाल रही है यहां तो राज सरकार ने हर जिले में दीजी कैफे भी बनाया है पिछले पंचायत चुनाओं में सेल्प हेल्प गुर्प से जुड़ी करीब सत्रा हजार बहने पंचायत प्रतिनिती के तौर पर चुनी गई है यह अपने आप में बड़े गर्व की बात है मैं मद्दप देश की नारी शक्ती को इसके लिए फिर एक बार बहुत बहुत बदाई देता हूँ साथियों आज यहां आजादी के अमरुत महोसों में समावेशी विकास का अभियान भी शुरू हुआ है यह विक्सीद भारत के निर्मार के लिए सबका प्रयास के भाव को ससक्त करने वाला है विक्सीद भारत के लिए देश की हर पंचैत हर संस्ता का प्रतिनिदी हर नागरिक हम सब को जुटना होगा यह तबी संभव है जब हर मुल्चुविदा तेजी से शत प्रतिशत लाभारती तक पहुँचे बिना किसी बेदभाव के पहुँचे इसमें आप सभी पंचैत प्रतिनिद्यों की भूमिका बहुत बड़ी है भाई और बैनों पंचैतों द्वारा खेती से जुड़ी नई ववस्ताओं को लेकर भी जागरुपता भ्यान चलाने की जरुत है प्राकृतिक खेती को लेकर आदेश में बहुत व्यापक स्थर पर काम चल रहा है यहां भी केमिकल खेती के नुक्सान के बारे में चर्चा हुई है हमने देखा कि कैसे हमारी बेटियों ने धर्ती मा की तकलीप के बारे में हम सभी को बताया नाट्य प्रोग करके धर्ती मा की बेदरा हम तक पहुँचाई है केमिकल वाली खेती से धर्ती मा का जो नुकसान हो रहा है बहुत आसान तरीके से हमारी इन बेटियों ने सब को समझाया है धर्ती की ये पुकार हम सभी को समझनी होगी हमें हमें हमारी मा को मारने का हक नहीं है ये दर्ती हमारी मा है उस मा को मारने का हमें अधिकार नहीं है मेरा अग्रह है कि हमारी पंचायते प्राकृतिक खेती को लेकर जन जाग्रण अभियान चलाए छोटे किसान हो पशु पालग हो मच्छुवारे भाई बहन हो इनकी मदद के लिए जो अभियान केंद्र सरकार चला रही है उसमें भी पंचायतों की बड़ी भागीदारी है जब आप विकास से जुड़ी हर गतिविती से जुड़ेंगे तो राश के सामुहित प्रयासों को मल मिलेगा यही अमृत काल में विक्सित भारत के निर्मान की उर्जा बनेगी साथियों आज पंचायती राज दिवस पर मदद प्रदेश विकास को नई गती देने वाली कई और परियोजनाओं का सिलान न्यास और लोकारपन हुआ है चिंदवाडा नेनपूर मनला फोर्ट रेल नाइन के बिजली करण से इस ठेत्र के लोगों की दिल्ली चेन्नई और हावडा मुंबई तक कनेक्टिविटी और आसान हो जाएगी इसका बड़ा लब हमारे आदिवासी भाई बहनों को भी होगा आज चिंदवाडा नेनपूर के लिए नई ट्रेनों भी शुरू हुई है इन नई ट्रेनों के चलने से कई कस्पे और गाउं अपने जिला मुख्याले चिंदवाडा सीविने से सीधे जुर जाएंगे इन ट्रेनों की मदद से नाकपूर और जबलपूर जाना भी आसान हो जाएगा आज जो रिवा इतवारी चिंदवाडा नई ट्रेन चली है उससे भी अब सीविनी और चिंदवाडा सीधे नाकपूर से जुर जाएंगे यह पूरा छेत्र तो अपने बनने जीवों के लिए बहुत प्रसिद्ध है यहां की बढ़ती हुई कनेक्टिविटी यहां परियाटन भी बढ़ाएगी और रोजगार के नए आउसर भी बनाएगी इसका बड़ा लाब यहां के किसानों को होगा विद्यार्थियों को होगा रेलवे के डेली प्रेसिंजर्श को होगा छोटे कारोवारी और दुकानधारों को होगा आज मैं आपका एक और बात के लिए आभार व्यक्त करना चाहता हूँ अभी सिवराज जी ने बड़े विस्तार चे वरनन्द किया कि इस रविवार मन की बात के सौ एपिसोड पूरे हो रहे हैं आप सभी के आशिरवाद आप सभी के स्थे और आपके योगदान की वज़े से ही मन की बात आज इस मुकाम तक पहुचा है मदपदेस के अनेकों लोगों की उपलब्द्यू का जिक्र मैंने मन की बात में किया है यहां के लोगों की लखों चीठिया और संदेश भी मुझे मिलते रहे हैं इस बाँ रविवार को मन की बात मैं फिर आप से मिलने के लिए मैं भी बहुत इंतजार कर रहा हूँ क्योंकि सेंचुरी है ना और हमार यहां तो सेंचुरी का जरा आप महत तो ज्यादा ही होता है आप भर भार की तरह रभी बार को अवश्य मेरे साथ जुडियेगा इसी आग्रा के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूं एक बार फिर आप सभी को पंचायती राज दिवस की अ अनेक शुब कामनाए देता हूं बहुत बहुत धन्वाद भारत माता की भारत माता की भारत माता की